लोगसभा के तिसरे चरण की चुनाओं से पहले तैयारियों का जैजा लेने प्रदेश कॉंग्रेस प्रभारी सचिन पाइलेट राजधानी रायपूर पहुंचे इस दोरान मीडिया से रुबरू होते हुए उन्होंने कहा कि सभी नेता प्रचार में लगे हुए हैं। कॉंग्रेस का 36 गड़ में पूरा फोकस है। हमारे मैनिफेस्टो और केंपेन को पसंद किया जा रहा है जिन जिन राजजियों में सीधा मुकाबला भाजपा और कॉंग्रेस का है वहाँ पर हमारी परफॉर्मेंस अच्छी है। हमने महिला सशक्तिकरण और जन सरोकार की बाते की है पूरी उम्मीद है कि चार जून को इंडिया एलाइंस की सरकार का गठन होगा। हम आयोग को इसे संग्यान में लेना चाहिए इस तरीके से धरम जाती बिरादरी की बात करने से स्वस्त लोकरंत्र की अच्छी परंपरा स्थापित नहीं हो रही है। हम लोगों का है और जो फीडबैक हमें मिला है सेकंड चरण के बाद। हम लोग पसंद कर रहे हैं। कॉंग्रेस पार्टी के परफॉर्मेंस लागातार जैसा मैंने पहले कहा जिन जिन राज्यों में सीधा मुकावला भाजपा कॉंग्रेस का है। हाँ पर कॉंग्रेस पार्टी बहुत बहतर परफॉर्म कर रही है। और जो बॉखलाट मुझे देखने को मिल रही है जो भाशन में शब्दावली का परियोग हो रहा है। मंदिर, मस्जित, मंगलसूत, मुस्लिम, हिंदू... इस तरह के बातें बार-बार करने का मतलब है कि कहीं न कहीं आपका जो लख्ष है उसका पूरा नहीं कर पा रहे है। हम लोग बात करते हैं MSP की, मनरेगा की, महिला से रिक्तिकरण की, वो लोग बात करते हैं विवादित मुद्दों की, तो हम लोग चाहते हैं कि 10 साल का जो आपका कारेकार रहा है उस पर चुनाव हो, ये राश्ट का चुनाव है, बड़ा चुनाव है, और इसमें 5 साल तक आप जनता की सेवा कैसे करेंगे, और बड़ा आश्टरी जनक मुझे लगता है कि आप 10 साल राज किया, आप 5 साल और मांग रहे हैं, और जो देश में नौजवान फौज में जाना चाहते हैं, अगनी मेरे के मादन सुर्ण को चार साल दे रहे हैं, तो नौजवानों को चार साल और खुदगरे 15 साल, और बात कर रहे हैं, दो रहा बड़ा विरोधा भास है, इसलिए अभी जो कैंपेंग चल रहा है, मुझे हमें उसी पर फोकस करना पड़ेगा, जो पबलिक के शूस हैं, किसानों के, नौजवानों के, और देश बहुत कंभीरता से हर नेता की अरवात को सुन रहा है, और सहिंदरने करेंगे, चार जून को मुझे लगता है, कि हमारी इंडिया लाइंस की सरकार का, आप जानते हैं उसका संग्यान दरवाचनावे को लेना चाहिए, हम लोगोंने लिखित में कम्प्लेंज दियें कई बार, क्योंकि इस पकार की बाते करना, धर्म की, जाती की, बिरादरी की, ये एक स्वस्त लोकतंत्री की अच्छी परंपराई स्थापित नहीं हो रही है, मुझे लगता ह बियान जिस तरह की आते हैं, कहीं नहीं कहीं इस बात का संकेत दे रहे हैं, कि सब कुछ चीक नहीं चल रहा है बाचपा के रनीती में